Dear modern stars, how are you all? I hope you all are fine and enjoying your studies at homes. Students, take out your Hindi Vyakaran books and copies. Open your chapter 6, सर्वनाम। बच्चों सर्वनाम क्या होता है? सर्वनाम को इंग्लिश में हम प्रोनाउंस कहते हैं। संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, तुम, हम, आप, वे, मैंने, उसने, हमने, तुमने, तुम्हें, उन्होंने, मुझने, तुम, मुझसे, तुमसे, उससे, है ना? ये सारे शब्द जो होते हैं ये क्या होते हैं आपके? सर्वनाम शब्द कहलाते हैं। सर्वनाम के भेद। सर्वनाम छह प्रकार के होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। ठीक है, ये छह प्रकार के सर्वनाम होते हैं। आइए इनकी डेफिनेशंस पढ़ते हैं और उदाहरण देखते हैं कौन-कौन से होते हैं। पुरुषवाचक, वे सर्वनाम बोलने वाले, सुनने वाले या किसी अन्य व्यक्ति के लिए प्रयोग किए जाते हैं, पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। वे सर्वनाम जो किसी और के लिए, किसी मीन्स सेकंड पर्सन के लिए यूज किया जाता हो, उसको हम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, तुम, वह, ये सारे जो होते हैं आपके पुरुषवाचक सर्वनाम के उदाहरण हैं। निश्चयवाचक सर्वनाम, सर्वनाम वो सर्वनाम जिसमें किसी व्यक्ति या वस्तु का निश्चित जानकारी दी जाती है, उसको हम क्या कहते हैं? निश्चयवाचक सर्वनाम। जैसे पुस्तक वहां रखी है, पुस्तक वह रखी है, है ना, यह पानी मुझे दो। तो ये सारे क्या है, निश्चित चीजें हैं जो आपसे मांगी जा रही हैं, आपको वो निश्चय करके देना रहेगा। तो ये हो गया आपका निश्चयवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। अनिश्चय में किसी भी चीज का निश्चित जानकारी नहीं होती है। जैसे कि तुम्हें कुछ सुनाई दिया, है ना, कुछ देखा, इस तरीके से जब कुछ की बात आ जाए या कोई बात आ जाए, किसी की बात आ जाए, तो ये होते हैं अनिश्चय। संबंधवाचक सर्वनाम वो होते हैं जब दो लोगों को आपस में जोड़ा जाता है, जैसे जैसी करनी वैसी भरनी, जो करोगे सो खाओगे। तो ये क्या है आपका संबंध है, हम जैसा करेंगे वैसा ही भरेंगे, है ना, ये जो है संबंध है। जैसे काम जैसा होगा वैसा ही हम पाएंगे। नेक्स्ट क्या रहेगा, जितना पढ़ेंगे उतना ही जानेंगे, तो जितना उतना, तो क्या हो गया यहाँ पे हमारा, हम जितना पढ़ रहे हैं उतने के ही बारे में जानते हैं। तो ये आपके हो गए संबंध। ठीक, नेक्स्ट होता है प्रश्नवाचक। प्रश्न पूछा जाता है जिनमें वो होते हैं प्रश्नवाचक। जैसे कौन कहता है कि तुम नहीं पढ़ सकते। कौन कहता है कि यह पेंसिल तुम्हारी है? तो ये क्या हो गए आपके? कौन मीन्स कोई सर्वनाम है यहाँ पर, लेकिन कौन है वो ये पता नहीं है। तो ये हो गए आपके प्रश्नवाचक। निजवाचक में मैं, स्वयं, आप, खुद, ये सारी चीज़ें जब आती हैं, अपने बारे में करने की बात आती है, तो वो होते हैं निजवाचक सर्वनाम। तो ये था आपका सर्वनाम चैप्टर और सर्वनाम के छह भेद। अब हम बात करते हैं अपने कॉपी वर्क की। तो कॉपी वर्क में बच्चों सबसे पहले आप डालेंगे पाठ छः सर्वनाम। सर्वनाम शब्द की डेफिनेशन लिखेंगे, ठीक है। क्या लिखेंगे आप सर्वनाम शब्द की डेफिनेशन में? संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहा जाता है। सबसे पहले आप कॉपी में डालेंगे पाठ छः सर्वनाम और उसके बाद सर्वनाम शब्द की डेफिनेशन लिखेंगे, फिर लिखेंगे सर्वनाम शब्दों के भेद, ठीक है। इतना लिखने के बाद में बच्चों आपको क्या करना है, आपको नेक्स्ट पेज पे जो ये एक्सरसाइज गिवन है, ठीक है, इसको आपको अपनी कॉपी में नोट डाउन करनी है। ये जो एक्सरसाइज है आपकी, इसको आपको अपनी कॉपी में करना है। सो आई होप आपको आपका कॉपी वर्क समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट टर्न पे मैं आपको बुक वर्क कराऊंगी। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day to all.